तो सबसे पहले आज का जो मार्केट था वह बहुत बढ़िया था अगर आपको बहुत बढ़िया रिजल्स देखने को मिलते हैं आपको मैं दिखाता हूँ कैसे सबसे पहले हम लोग का गोल टेलिग्राम फ्री है बस आपको डिस्क्रिप्शन में काउंट ओपिन करना है यहां पर मैंने अगर आप देखेंगे तो हम लोगों ने ट्रेड दिया था बैंग निफ्टी की पुट 43,300 की 215 पर उसने हाई पता है यह मैंने गलर टाइब कर दिया हाई बनाया उसने 233 के करीब है ना 233 में टाइब कर देता हूँ इसके क्लारिटी हो उसने हाई बनाया 233 के करीब इसके लाव अगर आप देखो के तो मैंने ट्रेड एक और दिया था एक चोला फिनांस का मैंने ट्रेड दिया उसमें मैंने कराया फिर मैंने स्टॉप लस्ट्रेल करके कॉस्ट कोस्ट कराया उसके बाद फिर मैंने एक च्रेड और दिया बैंक निफटी की पूट दी थी आठ दिसंबर की 253 से 256 के बीच में और उसने अगर आप देखेंगे 256 से उसने हाई पता है कितना बनाया लगबग 281 के करीब तो लगबग हम लोगों ने गोल्ड कृप में तीन से चार्च रहे लिए सभी में प्रॉफिट्स हो हैं डिस्क्रिप्शन मिलिंग के एकाउंट उपिन कराओ और आपको लाइफ से मिल जाएगी और अगर आप फ्री टेलिग्राम में भी जोइन करना चाते हैं यहां पर यह लोग हैं इससे ज्यादा अगर आपको दिखते हैं बहुत सारे फेक चैनल बना के रखे गए हैं सो उनसे बच के रहिए सबसे पहले बात करेंगे निफ्टी फिफ्टी की तो ओपिन स्कॉल्टू हाई जो स्ट्राड़जी होती है नो ओएचल स्ट्राड़जी देखिए वह परफेक काम करी जैसे ही उपन हुआ वहीं से सिलिंग चालो हुई और लगातार लगातार अब देखोगे तो फॉस्ट आप में एक बढ़िया डाउनसाइड की रैली देखने को मिले उसके बाद क्या था मार्केट को एक बहुत बढ़िया सपोर्ट मिला अल्टाइम हाई प करते हैं कि मार्केट में अभी भी थोड़ी बहुत स्ट्रेंथ बची हुई है स्टिल अगर यह स्ट्रेंथ टूटेगी तो मार्केट में तगड़े डिवर्सल से और डाउनसाइड में आपको बहुत बढ़िया रैली देखने को मिल सकती है इफ फी को इन ऑप्सन चेन तो अगर हम लोग आप्सन चेन में चलेंगे स्पेशली निफ्टी के तो आप देखो जो ग्रीन वाली बार से इन कंपरेजन टू रेड़ वाली बार वो ज़्यादा है मतलब साफ साफ है कि मार्केट बहुत सारे स्ट्राइक प्राइस के रैसेंस फेस कर रहा है उपर जाने में दिक्कत होगी मार्केट को कौन सा लेवल है भईया देखो 18,700, 18,800, 18,900 और 19,000 जब तक 19,000 के उपर नहीं जाएगा तब तक आपको बहुत बड़े बड़े रैसेंस देखने को मिल सकते हैं देखो 18,700 पे सेल आफ देखने को मिला तीक है यहाँ पे आपको 18,850 के पास सेल आफ देखने को मिला और इदर यहाँ पे भी आपको 18,680 के पास सेल आफ देखने को मिलता है so market is facing resistance strategy क्या हो सकती कल के लिए चले मैं आपको बता देता हूँ so देखिए guys अगर आपका nifty ये जो resistance बना हुआ है ध्यान से देखिए जब भी क्या करता है न market जब भी बढ़िया तरीके short covering हुई रहती है तो देखिए ये option writers का stop loss होगा थोड़ा ध्यान से समझिएगा जिससे कि आपको भी clarity हो कि अब वीजियो देख के levels माग करके नहीं जाना है वो आपका aim नहीं होना चाहिए that not be our attitude so अगर आपका nifty जैसे ही इस level को cross करेगा level काउन सा है आज का जो भाई बना है 18,730 के level को cross करेगा तो ध्यान से समझिए यह जितने call writers बैटे हुए है कुछ ने आप कुछ positions exit करना चालू करेंगे और इसी में हम लोग को एक बड़िया short covering move में बड़िया बड़िया targets देखने को मिल सकते है अब target क्या रखेंगे बहुत nominal question आता है बहुत ही normal question so आज का जो high बना है यहाँ पे 18,780 पहला target मेरा यहीं पहोगा exact 50 point उपर second target यहाँ पे आज का open भी था लगबग आज का एक resistance भी बन चुगा है मतलब previous trading session का पिछले 2 दिन पहले का 18,850 मेरा second target होने वाला है safest target है बहुत आसानी से achieve होते है stop loss के साथ trading करने है stop loss आपका होगा 18,680 का swing low की ओवल 50 point का दूसरी condition क्या होती दूसरी condition is अगर market इसको resistance की तरीके से treat करता है जैसे पहले कर रहा है है ना so अगर उपर जाके यहाँ पे shooting star, gravestone, doji, dragonfly यह सब candles बनती है then we can definitely think of buying puts puts भी हम लोग buying कर सकते है है ना और उसी flow में आप बढ़िया downside में rally capture कर सकते हो थोड़ा से ध्यान दे के trade करना है and the level will be I just mentioned you guys the level is 18,690 700 के नीचे थोड़ा सब्स पॉइंट नीचे आपने trade लेना है अब देखिए यहाँ पे थोड़े से logical targets आते हैं पहला target आपका होगा let me mark for you first target will be around 18,630 के पास first target will be around 18,620 के पास और second target होगा आज का low around 18,600 के एक दम psychological level पे थोड़ा सा उपर रखना 605 पे निकल जाना और हमेशा क्या होता है उपर से ही थोड़ा reverse हो जाता है stop loss के साथ trading करनी है stop loss आपका होगा 18,710 का थोड़ा सा उपर रखना चाहूँगा 18,710 will be our stop loss so friends जितने लोग 2023 में एक professional trader बनना चाहते हैं आपको trading में problem है stock selection में problem है options trading में problem है psychology में problem है mindset में problem है live market strategies चाहिए आपको one day before stock selection everything is there आप हमारे course को join कर सकते हो video के description में link है आप हमें whatsapp कर सकते है आपको यहाँ पर दिखरा है whatsapp आप whatsapp कीजिए और आपको पूरा course हम लोग live conduct करते है everything I covered from basic to advanced hand holding पूरी है so जितने लोग 2023 में professional trader बनना चाहते है definitely you can whatsapp us so bank nifty का analysis करने से पहले मैं daily live आता हूँ आप हमेशा live market में हमें daily join कर सकते है आपको बहुत सारी live market learning में सीखने को मिलेगा हम लोगों ने आज भी दो trade किये और दोनों में profits हुआ है ठीक देखिए मैं आपको बताता हूँ पिछले हपते पूरा Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday पांचो दिन profit हुआ आज भी Monday को profit हुआ और उसके पिछले हपते Wednesday, Thursday, Friday लगातार तीन दिन उन तीनों दिन भी profit तो वो तीन दिन ही है पांच दिन एक छे दिन लगभग पांच दिन आठ एक लगभग हम लोगे नौ से दस दिन लगातार profit हुए है trade loss में गए हैं कुछ मिली विकोज HDFC बैंग लगातार उपर जा रहा था और बैंग नीचे जा रहते पर HDFC बैंग कितना है स्टॉंग है ना बैंग निफ्टी का हितना बढ़ा वेटेज रखता है कि खीच दिया इसको ऊपर है ना अगर आप ठीक है खीच दिया वो तो ठीक है यह चीज़ अगर आप और ध्यान से देखोगे तो आल सो यू गाईस इस तिंग यह देखिए यह कितना बढ़िया यहाँ पे एक पिक्चर परफेक्ट वन टू ठी फॉर फाइव सिक्स सेवें यहाँ पर टॉच किया और इससे परफेक्ट कुछ हो नहीं सकता है यहाँ पर आप कॉल की पूजिशन बनाती है यह आपका स्टाप लॉस होता तो कितनी सुंदर रैली आपको अपसाइड में देखने को मिली है अगर आप निफ्ती में देखोंगे मिंस पैंक निफ्ती में O पर ऑवर ऑल जो बाईर से संगंपरिर्स टू सेलर अगर हम यह अज पर चरिदिंग शेशन की बात करूं सो बाइस जाता है अब अगर हम लोग भाउम लोग ब्लोग आयो, अप्सेड क्रेंग बी ऐ बिग डील है ना, बैंक निफ्टी के लिए सबसे बड़ी डील है, 43,500, अभी भी 500 से 170 पॉइंट उपर है, शॉर्ट कवरिंग में भी टार्गेट से यहां पर अचीव हो सकते हैं, इसके अलावाद देखोंगे तो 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 यह जो पान्सो की रेंज है, यहां पर हम लोग बढ़िया प्रॉफिट्स रिवर्सल स्ट्राइजी पर खेल सकते हैं और बना सकते हैं, तो देखें गाई, पिक्चर पर्फेक्ट, आई गान शो यू, पिक्चर पर्फेक्ट, एसेंडिंग ट्रेंगलर पैटन का फॉर्मे है, तो बढ़िया शॉर्ट कवरिंग देखनी को मिली की, एंट्री आपको लेनी है, आज के हाई की उपर, हना, हमेसा आज का हाई इंपोर्टन रेसेंज का काम करता है, 43,380 विल बी आवर एंट्री, एन के वल एक टार्गर निकल के आता है, वो है प्रिवेस रिदिंग सेकंड सिनेर्यू, बहुत है सिंपल है, रिवर्सल स्टाट जी इस बेस स्टाट जी है न, इससे सुंतर कुछ हो नी सकता है, देखो कैसे बताता हूं, देखो यहां गिरा, यहां पे आप पुटबाइं करते, यहां पे आया, ठीक, टिफिनिटी मार्केट लूज होगे, यह लिए एक रोस करता है, तो आप स्टाप लॉस स्ट्रिक्ट स्विंग आई लगा के चलोगे, और स्टाप लॉस बी 43,360 का स्टाप लॉस और दो टार्गेट आपके निकल के आने वाले है, 43,150 हम लोगों का पहला टार्गेट और 43,020 हम लोगों का सेकेंड टार्गेट होने अगर आप चैनल पर नहीं है तो डिफिनिटली चैनल को सब्स्राइब कीजिए, बिल आइकन को प्रेस कीजिए, आपका आज प्रॉफिट हुआ लॉस वक्ट, प्लीज कमेंट करके बताएंगे सभी लोग, है ना, हम लोगों ने प्रॉफिट किया, आपने प्रॉफिट किय मैं देने वाला हूँ, हम लोगों का गोल्ड गूर्प का फ्री में, बहुत सारा कंटेंड वहाँ पर फ्री में मिलेगा, तो चलिए गाइस, हम ने नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, थैंक यू सो मच, गडब्लेस यू और बाई बाई